तो सारे LSE हम बढ़ चुके हैं LSE टाइप 1,2,3,4,5 और 7 बाट उन सारे LSE को हम इस वीडियो में जमा कर रहे हैं कि अगर फॉर एग्जाम्पल एरिया 51 एरिया आपके पास यह 0 और एरिया जो 678 है इनमें कौन-कौन से LSE मौजूद होंगे तो जो एरिया 51 है उसके अंदर जो LSE मौजूद होंगे वो LSE जो टाइप मौजूद है LSE टाइप यहां पर 1 मौजूद होगा LSE टाइप 1 इसके हाँ LSE टाइप 2 भी exist करेगा बिकॉज BMA टाइप नेटवर्क है LSE टाइप 3 भी मौजूद होगा बिकॉज LSE टाइप 3 जो आएगा वो R2 लेकर आएगा एरिया 51 में LSE आपके पास यहां से आएगा और यह जो नेटवर्क आपके पास मौजूद है नौन OSPF की 90 की नेटवर्क यह जब इस रूटर के तरो यानि R8 यानि ASBR जो रूटर हमारे पास मौजूद है बिकॉज हमारे डाइगरम में दो AVR है और यहां पर R2 भी AVR है तो यह information जब आपके पास पहुचेंगी इस नौन OSPF से इसके अंदर तो यह वाया आएगी LSE 5 के तरो और LSE 5 ने बताया था कि यह एक एरिया से दूसरे एरिया में उसी शेप में जाएगा जिस शेप में जनरेट हुआ है तो यह आपके पास LSE 5 यहां पर भी आएगा और LSE 5 जब यहां पर आएगा तो LSE 5 जब यहां पर आएगा तो LSE 5 एरिया 51 से डारिक्ली कनेक्टेड नहीं है आपके पास यानि ASBR की information R8 यानि ASBR is not directly connected to area 51 तो जो R2 रूटर है वो एक LSE generate करेगा कौन generate करेगा R2 generate करेगा यह सारी information इसी ही router से आ रही है it will generate LSE 4 यह LSE 4 generate करेगा जिसमें यह बताएगा कि कैसे पहुचा जाए ASBR तक यानि area 51 के अंदर LSE type 1 भी होगा 2 भी होगा 3 भी होगा 4 भी होगा और 5 भी होगा similarly area 0 के अंदर भी LSE type 1 मौचूद होगा 2 मौचूद नहीं होगा because there is no BMA type network 3 मौचूद होगा because जो R2 है आपके पास यह इस area के अंदर भेज रहा होगा आपके पास यह इस area के अंदर भेजेगा LSE 3 यानि area 51 के information R2 के तरो area 0 में आईगी यानि R3 के अंदर LSE type 3 भी मौचूद होगा area 0 के अंदर 2 मौचूद नहीं है यहाँ पर 4 भी exist करेगा because ASBR is not directly connected to area 0 यहाँ पर 5 भी exist करेगा यहाँ पर 4 कौन generate करेगा यहाँ पर जो 6 router 8 विल generate the LSE 4 यह LSE 4 generate करेगा area 0 के लिए और R2 LSE 4 generate करेगा area 51 के लिए इसकी अगर हम बात करते हैं आपके पास area 678 की तो यहाँ पर LSE type 1 तो मौचूद होगा LSE type 2 होना चाहिए था बट नहीं होगा BMA type network के नुसार होना चाहिए बट अगर एक ही router मौचूद है BMA type network के उपर और अगर वो DR भी है तो मनें दिखाया था कि DR विल नॉट generate the LSE type 2 तो तो अनूदर router present ना हो तो यहाँ LSE type 2 विल नॉट present तो यहाँ LSE type 3 मौचूद होगा because area 0 और area आपके पास क्यावन की information जो R6 router है वो R6 router बेजेगा इसको इस area के लिए तो यहाँ से LSE type आपके पास 3 इदर भी आएगा और यह LSE type 3 एक इस direction में भी LSE type 3 बेजेगा area 678 की information भी इदर आएगी और 0 और 51 की information LSE type 3 के तो इस पर पहुचेगी तो area 1 आपके पास LSE type 1 होगा 3 होगा और आपके पास यहाँ पर 4 नहीं होगा 5 होगा because जिस area से connect होता है ASBR उसमें LSE type 4 की हमें जरूरत नहीं पढ़ती तो यह information है LSE type 3 कब जब आपके पास हम normal areas यूज़ कर रहे हूँ NSA से ना बनाया गया हो यानि LSE type 7 ना किया गया हो अगर हम इस area को NSSA बना देते हैं तो यहाँ पर जो आपके पास area 51 है इसके पास फिर भी LSE type 1 होगा 2 होगा LSE type 3 होगा LSE type 4 भी होगा LSE type 5 भी होगा यह वैसे ही आता रहेगा जैसे कि आपके पास LSE type 5 यहाँ पर आ रहा था but there is some difference जो हम आगे पढ़ेंगे कुछ LSE type 5 के डाटा भी उसमें changes होंगे NSA से बनाने के बाद but LSE type 5 यहाँ मौजूद होगा area 0 के अंदर LSE type 1 भी होगा और LSE type 3 भी होगा LSE type अब यहाँ पर LSE type 4 नहीं होगा यहाँ पर LSE type 5 मौजूद होगा चुके जब NSA से बनाएंगे तो हम आपको दिखाएंगे कि यह router पिछले वाले slide के अंदर AVR था बट यह router अब AVR भी बन जाएगा and ASBR भी बन जाएगा तो यहाँ पर जिस area से LSE आपके पास जिस area से ASBR directly connected होता है उसके अंदर LSE type 4 जनेट नहीं होता तो NSA से बनाने से area 0 से 4 गायब हो जाएगा but R2 is generating the LSE type 4 के generate करेगा किस के लिए area 51 के लिए but R6 will not generate the LSE type 4 because that is ASBR directly connected to area 0 इसके अंदर जो आपके पास मौजूद है 7 के अंदर यहाँ पर LSE type 1 होगा 2 formed होगा नहीं 3 मौजूद होगा because R6 लेकर जाएगा LSE type 3 की information 4 इसके पास होगा नहीं because ASBR is directly connected that is also the ASBR यह भी मौजूद है ASBR और यहाँ पर 5 मौजूद होता नहीं because हम आगे lab में study करेंगे कि NSSA will not allow NSSA will not allow यह allow नहीं करता LSE 5 यानि 5 को आने की यह permission नहीं देता तो 5 यहाँ मौजूद होगा नहीं यहाँ पर मौजूद होगा LSE type 7